Hi, welcome back to my channel. आज मैं आपको curry leaves masala की रेसिपी बताऊंगी, जिसे हम कड़ी पत्ता मसाला भी कहते हैं, क्योंकि जो हमारा इस मसाले में जो मेन इंग्रेडिएंट है, स्टार इंग्रेडिएंट्स है, वो है कड़ी पत्ता यानी curry leaves. सबसे पहले हम यहाँ पे पत्तियों को ऐसे निकाल के अलग से प्लेट में रख लेंगे और सबसे पहले हम इसे धोकर टॉवल ड्राई कर देंगे। याद रखें, कभी भी कड़ी पत्ता को आप ऐसे ही सब्जी में इस्तेमाल या यूज़ ना करें, क्योंकि इसमें छोटे-छोटे कीड़ों के अंडे होते हैं, बहुत डस्ट और धूल रहता है। तो सबसे पहले आप इसे अच्छे से वॉश करें, उसको एक टॉवल ड्राई करें, उसके बाद ही इसे यूज़ करें। ये जो मसाला मैं आपको बता रही हूँ, ये जो रेसिपी हम मैं आपको बता रही हूँ, ये आपकी फीकी सी सब्जी में भी जान ला सकता है। बहुत ही magic masala है। कोई भी अगर आपने आलू की सब्ज़ी बनाई उसमें एक चम्मच डाल दीजिए और वो सब्ज़ी में ज़बरदस्त टेस्ट आ जाएगा। तो आइए हम देखते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप उड़द दाल, वन फोर्थ कप राहर दाल, वन फोर्थ कप चना दाल, खड़ी लाल मिर्चें, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं, और डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, एक चम्मच यहाँ पे मैंने तिल लिया है और एक चम्मच धनिया बीज और छोटे से टुकड़ा इमली का लिया है। एक पैन लेंगे, सूखा पैन। अब इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ स्पून ऑयल, कोई भी रिफाइंड ऑयल आप डाल सकते हैं, और इसे अच्छे से हम ग्रीस कर लेंगे। जैसे ही ग्रीस हो जाए, हल्का सा गर्म हो जाए, तो हम अपने सारे इंग्रेडिएंट्स एक एक करके डाल देंगे, क्योंकि हमें इसे रोस्ट करना है। तो हम ड्राई रोस्ट कर रहे हैं, लेकिन मैंने हल्का सा ऑयल से इसे ग्रीस किया है ताकि जो ऑयल है जो ग्रीस हो जाए और हमारे जो इंग्रेडिएंट्स है वो चिपके ना और जले ना। अब हमें एकदम धीमी फ्लेम में, एकदम स्लो, सबसे लास्ट फ्लेम में आपको रखकर इसे तब तक भूनना है जब तक आपको इसकी एरोमा ना आने लगे, खुशबू, भीनी भीनी सी खुशबू ना आने लगे दालों की। करीबन आठ मिनट बाद जब हल्की सी भीनी खुशबू आने लगे तब मैंने इसमें डाला है कोकोनट पाउडर और थोड़ी सी इमली, और आप इसे आप फिर अच्छे से चलाइए। हमने कोकोनट इसलिए आखिरी में डाला है क्योंकि जो कोकोनट पाउडर है वो बहुत जल्दी रोस्ट हो जाएगा, स्टार्टिंग में डालेंगे तो बहुत ज़्यादा ये कड़ा ना हो जाए और जल ना जाए। फिर मैंने डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर। जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में धनिया बीज दिखाया था, अब इस यहाँ पे धनिया बीज भी डाल सकते हैं। मैंने उसे पाउडर फॉर्म कर लिया है और डाला है, और डाला है एक चम्मच हल्दी। और अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम करीबन 10 से 15 मिनट और ऐसे ही भूनेंगे। लास्ट में भूनने के बाद यहाँ मैंने एक चम्मच हींग यानी एस I forty डाला है। अगर आपको ये हींग नहीं पसंद है इसका फ्लेवर तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। सारे इंग्रेडिएंट जब बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं करीबन दस पंद्रह बीस मिनट बाद, तब हम यहाँ डालेंगे अपने कड़ी पत्ता जो हमने टॉवल ड्राई करके रखे हैं। अब जो कड़ी पत्ता हमने जो यहाँ डाला है वो एकदम फ्रेश पत्तियाँ हैं, तो इसे थोड़ा रोस्ट होने में टाइम लगेगा, लेकिन आप धीरे-धीरे इसे तब तक भूनिए जब तक कि जो सारी पत्तियाँ हैं ये श्रिंक ना हो जाए, क्योंकि ये पत्तियाँ हमने ताज़ी ली हैं तो जैसे ये भूनती जाएगी, जैसे ये रोस्ट होते जाएगी, ये जो लीव्स है देखिए इस तरीके से ये श्रिंक होने लगेगी और थोड़ी कड़ी होने लगेगी। हमें इसका ऐसा ही टेक्सचर चाहिए, थोड़ा कड़ा।
ताकि हम इसे ग्राइंडर में अच्छे से पीस सकें। जैसे ही अब ये मसाला पूरा रेडी हो जाए, आखिरी में हम डालेंगे गुड़ और ठंडा करके इसे ग्राइंडर में डाल के पीस लेंगे। देखिए कितना सुंदर सा ये पाउडर ग्राइंड हुआ है, इतना ब्यूटीफुल लग रहा है और जितना ये सुंदर दिख रहा है उसका जो मसाला है वो उससे भी ज़्यादा मैजिक का है। अगर आपके घर में कोई लौकी की सब्ज़ी है या आलू की सब्ज़ी है, कोई भी सब्ज़ी आप एक चम्मच डालिए और इसका मैजिक देखिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप अपने चिकन में दो मस, दो चम्मच इसे डालिए और बहुत ही गजब का आप स्वाद पाएंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, मुझे सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching my video. Bye bye.